नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने इस यूट्यूब चैनल jiwanjinekikla में। कैसे हैं आप सभी? I think स्वस्थ होंगे। अगर कोई सेहत संबंधी समस्या है या फिर सवाल है मन में तो लिख भेजें कमेंट्स के माध्यम से। हम आने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आप सभी के लिए वीडियो जरूर बनाएंगे। फिलहाल आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं हम सभी एनीमिया की समस्या है तो सर्दियों का दिन आ रहा है, इसमें ज़रूर खाइए खजूर। जी हाँ, शरीर में अगर ब्लड की कमी है तो वो 100% दूर हो जाएगी। खजूर ऐसे पौष्टिक गुणों का खजाना है जिसे किसी भी मौसम में खाना सेहत के लिए फ़ायदेमंद होता है। ख़ासतौर से महिलाओं को तो इसे रोज़ाना थोड़ी मात्रा में खाना चाहिए। तो आइए जानते हैं खजूर को डाइट में शामिल करने से सेहत को कौन-कौन से बेहतरीन फ़ायदे होते हैं। खास करके सर्दियों के दिन में तो ज़रूर इनका सेवन कीजिए। कई तरह के अमीनो एसिड से भरपूर खजूर घुलनशील और अघुलनशील फाइबर्स का खजाना होता है, जो कि न केवल आपकी सेहत के लिए फ़ायदेमंद है बल्कि आपके पाचन तंत्र को मजबूत करके उसे बेहतर ढंग से क्रियान्वयन के लिए सहायता करता है, यानी कि मजबूत करता है पाचन तंत्र को, जिसकी वजह से आप जो भी खाते हैं वो आपके शरीर में सही से हजम होकर के सही फायदा पहुंचाता है। इसमें पाया जाने वाला पोटेशियम भोजन को अच्छी तरह से पचाने में भी मदद करता है और डायरिया जैसी समस्या होने पर खजूर का उपयोग करना एक बेहतरीन विकल्प के तौर पर होता है आपके लिए। गर्भवती महिलाओं में एनीमिया होने का खतरा होता है और इस समय पर यह सबसे बेस्ट औषधि के रूप में कार्य करेगी। इसमें कैल्शियम के साथ साथ आयरन भी भरपूर मात्रा में होता है, जो कि आपकी बॉडी के हेमोग्लोबिन के स्तर को बढ़ा देता है और साथ ही साथ शरीर को आवश्यक ऊर्जा भी प्रदान कर देता है। और कैल्शियम होने से हड्डियां मजबूत होती हैं, साथ ही साथ आयरन होने से बॉडी में ब्लड सही से बनता है। तो इसीलिए कमाल की औषधि है, इसका सेवन जरूर करना चाहिए। Magnesium, copper, manganese, vitamin B five, vitamin B three और सेलेनियम से भरपूर होने के कारण यह हड्डियों और दांतों को मजबूत बना देता है और आंतों में होने वाले संक्रमण से आपको बचाता है। इसके अलावा जोड़ों में दर्द की समस्या होने पर प्रतिदिन कुछ मात्रा में खजूर का सेवन कीजिए, यानी कि हर रोज थोड़ा ही सही पर आपको खजूर का सेवन करना चाहिए। इससे कैल्शियम की कमी भी पूरी हो जाएगी और आपके शरीर में खास करके जोड़ों में अगर दर्द रहता है तो वो भी आसानी से दूर होगा। कब्ज की समस्या होने पर भी खजूर काफ़ी फायदेमंद होता है। इसके लिए खजूर को रात भर पानी में भिगो करके रख दीजिए और सुबह उठ करके खाइए। इसमें भरपूर मात्रा में फाइबर और अन्य पोषक तत्व होते हैं जो कि कब्जियत से निजात दिलाने में आपकी मदद करते हैं। दिल और दिमाग दोनों के लिए ही खजूर काफ़ी लाभदायक होता है। इसमें मौजूद विटामिन्स, मिनरल्स और अन्य पोषक तत्व तंत्रिका तंत्र को स्वस्थ रखने के साथ ही दिमाग को सक्रिय रखता है और दिल की बीमारी के खतरे को कम करता है। खजूर में प्राकृतिक शर्करा पाई जाती है जो कि ग्लूकोज, फ्रक्टोज और सुक्रोज के रूप में होती है। यह शरीर में ऊर्जा के स्तर को बनाए रखने में मदद करती है। दिन में इसका प्रयोग आपको ऊर्जावान बनाए रखने में सहायता करता है। आंखों के लिए खजूर बहुत अच्छा होता है। इसमें विटामिन ए और एंटीऑक्सीडेंट तत्व भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं, जो कि रतौंधी एवं आंखों की अन्य बहुत सारी समस्याएं हैं जिसमें फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा आपकी स्टेमिना बढ़ाने के लिए भी खजूर का इस्तेमाल होता है। खजूर को रात भर बकरी के दूध में गला करके सुबह पीस करके फिर इसमें थोड़ा शहद और इलायची मिलाकर सेवन कीजिए। इससे आपके दाम्पत्य जीवन की जितनी भी समस्याएं हैं सब खत्म हो जाएंगी और पुरुषों के लिए खास करके ये बहुत अच्छी औषधि है। तो इस प्रकार से आप खजूर का सेवन जरूर करें, खास करके सर्दियों में आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। ये आज की वीडियो रही। ऐसी ही नॉलेजफुल वीडियो के लिए चैनल को SUBSCRIBE करके हमारे साथ जुड़ जाएं और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि नई वीडियो आपको सबसे पहले मिले। लाइक कीजिए, वीडियो पसंद आया तो शेयर कीजिए उन लोगों के साथ जिनको इसकी ज़रूरत है और कमेंट कीजिए आपके मन में कोई सेहत संबंधी सवाल है तो हम आने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आप सभी के लिए वीडियो जरूर बनाएंगे। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही, विदा लेते हैं इस एपिसोड से, जुड़ेंगे नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।